परदार नुल के साथ और मैं हूँ बेट चुनाओ का माहूल है और चुनावी सरगर्मी तेजी से बढ़ रही है तो इस दौर में हम आज पहुचे हैं सिमरिया विधान सभा के चौरा गाओं में जहांके जनपत प्रत्यासी रहे और विजेता हुए हैं जनपत सदस श्री अभ पर च्षेतर में सिमरिया सभा के पिटर पार्ठे जे निश्चितू उपसे प्रत्यासी हैं और बिजाई भी होंगे और 15-20 लार मतों से बिजाई होंगे जिस तरीके से बरतवान में भी तीन महीने पहले अभे मिसरा बीजेपी में थे फिर अचानक से छोड़के कांग्रेस में आते हैं तो ये कैसे इस्थित निर्मित हुई कि उन्हों ने दो बार तीन बार लगा तार पार्टी का पार्टी में बदलाव गिया निश्चे थे वो पोजी पती अपनी पार्टी मान रहें कि जब चाहेंगे तो जिस पार्टी से टिकट खरीद के और चुना उरड़ जाएंगे तो भारती जनता पार्टी ने नहीं टिकट दिया तो कांग्रेस से वो टिकट खरीद के लाए और सोचते हैं कि सब कांग्रेस के कारकारता हमारे वो हो चुके हैं जैसे उन्होंने के पित्र पाठी का भी नाम लिया था कि इनको टिकट ना मिले कुछ इसकी ये बज़ाई भी मानी जा रही उनकी दुवारा कांग्रेस में आने की जब निश्चिति कांग्रेस बिजेपी से प्रत्यासी और विधायक है के पि साहिट से ही बात है कि मिलेगा तो इस बार जनता क्या सोच रही है जनता के मन में क्या है जिस तरीके से इस बार टिकटों का वटवारा हुआ है जनता विधायक बदलने के विचार में है नहीं है और जिस तरीके से ये दौर शल रहा है तो आपको क्या लगता है कि इस बार विधायक केपी त्रिपाठी ही होंगे इल्कुल निश्चित जहां पर कुछ लोगों से सुना जा रहा है कि अभए मिस्रा इस बार पैसों की वह चाहर कर देंगे और हर घर में पैसा देंगे और तब जाएक कोई दायक बनेंगे वह तो अब समय बताएगा कितना उनका पैसा काम आता है माकी लाडली बैहना से उराज जी कितनी अच्छी हो जी लाडली आवास है इनके आंगे उनका पैसा कुछ न काम करेगा तो आपके छेत्र में कितना विकास हुआ है हमारे छेत्र में बहुत विकास हुआ है किस किस तरीके का विकास हुआ हमारे ग्राम पंचायत में टैंकर नहीं था निश्चित यह सापके सामने खड़ा हुआ है हैंड पंप हुएं कई और सड़क बनी सड़क के बिधायक निधी स पैसा दिया गया अभी हमारे छेतर में एक दो कडोर 62 की सड़क बन रही है सथनी रीबा मजियार रोट से सथनी रोट की जी और शिक्षा के छेतर पे आप क्या बाउलेंगे सिक्षा के छेतर में हमारे से मरिया में एक सीम राइस की स्कूल मिला है जैसे की हम देख रहे हैं आपकी जो चवरा पंचायत में विद्याला है उसमें चलने के लिए मार्ग नहीं है बारिस में पानी भर जाता है तो उसका कुछ समाधान होगा वो होगा निश्चित ही होगा उसकी सड़क बनेंगे बिद्याला जिर्णोधार की स्थित में आ चुगा है तो उसका जिर्णोधार होना चाहिए या नहीं है कुछ ऐसी विश्चा होनी चाहिए ताकि यहां के छात्र जो है तो बाहर ना जाके उचित सिक्षा पराप्त करें सियम राइस स्कूल हो जाएगा तो ऐसे भी 44-45 करोर की बिल्डिंग बनती है तो उसमें सब कुछ हो जाएगा जैसे यहां के सिक्षक हैं उनके सिक्षक के स्थर क्या है थेक अच्षा है सिक्षा के अब नए प्राचा रहा हैं उस दिन से विल्कुल टाइम से स्कूल लगते है साड़े दस बज़े बिद्याले लग जाते है और पांच बज़े तक अब चलते सिक्षा में अब बढ़ यह काफे सुधार आपके छेत में कुछ ऐसा भी सेस है जैसे बाहर के लोग भी आए और जुड़े कुछ परेटन इस्थल दार्मी के स्थल उसके बारे बिद्याइब बिद्यानाच स्वामी हनमान जी का मन्दिर है और यह बहुत सिद्ह हनमान जी महराज है, चीराःताइब के हनमान जी है लोग कहां कहां से मननत मागनी आते है, और होली के बाद जो पहला मंगल होता है बढ बा मंगल उसर दिन्मेला लगता हो, राठ दिन का मेला होता है, और सिद्ध है यहां सुईस लेके सोना तक बिकता हमेले में तो यह कितने वर्सों पुराना मंदिर है अब यह तो मंदिर रखभख डेड़ 200 साल पुराना होगा जे तो इस बार जैसे आप बोल रहे हैं आपके विदाय के पिद्र पार्टी होंगे तो इस बार क्या कुछ अलग होने वाला है हमारे सिमरिया बिदान जबा में कार की छेत्र में कार की छेत्र में अभी पहले भी हमारे यहां पहले राजमनी पतेल जी सेतु निर्मान के मंतरी थे एक पुल दिये थे वो भी जब उनकी बिदायक कारकाल खताम होगी हमारे सिमरिया के बिदायक लाडले स्री केपित्र पा एक दिये मुड्यारी से खड़ा और एक अब दुग्गमा से धरी और धरी का एक ऐसा ये पुल है कि उसमें बीच में एक टापू है मोर बन के नाम से जाना जाता है वो भी पैटक के का भी सम्था बनाए है वहाँ जैसे से मरिया छेटकर बिधायक रहे के पित्र पाठी को हिटलर और ताना साहभी कहा जाता है ऐसा लोगों के मुझे सुना गया है तो क्या ये बात सही है ये भी रोधियों का काम है कहना आकि ऐसे तक कुछ नहीं से मरिया के बिलकुल लोगप्री बिधायक के पित्र पाठी स बिनमराज तक कोई बिधाय के यहां हमको देखने को नहीं मिले एक यहां पर अखंटिवारी नाम के बेक्ति हुआ करते थे उनके बारे में आपकी क्या राया है दो हजार अठारा की चुनाओ में हुए थो लेकिन इस चुनाओ में नहीं है अब तो इस दुनिया में ही नहीं है तो उनके बारे में आप क्या सोचते हैं क्योंका इस चुनाओ के दारान नहीं होना कितना खलेगा निस्चे थे उनकी कमी बहुत खलेगी पर उनके बड़े भाई उनकी श्री मतीजी और सब उनका पूरा परिबार हम सब लोग उसी परिबार से हैं तो निस्चे थे उनकी साथ ही रहेंगे और यहां उनका वही हमको भारती जनता पार्टी में लेके आए थे तो अब उनके आँगे की वह हम बढ़ाएंगे क्योंकि वह एक ऐसा व्यक्ति था जो सब को बात के रखता था तो क्या ऐसा व्यक्ति भी हमारे छेत्र में है कोई जो एक जुट होके किसी कारे के लिए आगे बढ़े है अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें